हेलो दोस्तों, कैसे हो सब लोग? I hope सब अच्छे होंगे। तो कहीं बच्चे मेरे से बोल रहे थे सर टेलीग्राम पे भी सर कि estimation and costing के क्वेश्चंस आते हैं, प्लीज़ उसको भी थोड़ा बहुत करवा दीजिए। तो इसीलिए मैं estimation and costing को आपको करवा देता हूँ बेटा। जो जो पार्ट आपसे एग्जाम में पूछा जाता है, जितने भी आपके जेई और एई के एग्जाम्स हैं, ऐसा नहीं है कि एक सिंगल एग्जाम के अंदर आपका estimation and costing पूछा जाता है। Like RRB JE, like SSC JE, like UPPCL JE, जितने भी आपके पास जेई के एग्जाम्स होते हैं वहाँ पे आपसे पूछा जाता है। ओके, तो सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक होता है estimation and costing का, वो होता है type of wiring. ओके, और ये वायरिंग में बच्चे परेशान रहते हैं। और इसमें देखो मैंने बोला कि यार ये टॉपिक है ना पूरा रटने का होता है, ठीक है। तो मैं आपको थोड़ा बहुत हिंट दूंगा, थोड़ा बहुत समझाऊंगा कि क्या क्या चीजें आपको ध्यान रखना है। सिर्फ यहाँ पे आपको लॉजिक लगाना होता है। अगर लॉजिक आप बिल्कुल परफेक्टली लगा रहे हो तो आपके पास ये वायरिंग में कभी भी आप गलती नहीं करोगे। जनरली ये वायरिंग सारी की सारी जो भी वायरिंग है यहाँ पे, जैसे क्लीट हो गया, बेटन हो गया, केसिंग कैपिंग हो गया, conduit wiring हो गया हो गया, ये सब के सब आपके पास पुराने टाइप की वायरिंग है। ओके, अभी तो हम इसको यूज नहीं करते हो, अभी तो NM wiring, non metallic wiring आप यूज करते हो, बट ये सब की सब आपके पास पुराने टाइप की वायरिंग है, बट इन वायरिंग से आपके क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। ओके, तो सबसे पहले तो आपको वायरिंग के नाम पता होना चाहिए कि कौन कौन सी वायरिंग होती है। ओके, cleat wiring होती है, battent wiring होती है, केसिंग एंड कैपिंग होती है एंड conduit wiring होती है। तो एक एक करके अपन डिस्कस करते हैं। तो अपन शॉर्ट के अंदर इसको कंप्लीट करेंगे बेटा, बस इतना ध्यान रखना, जितना मैं बता रहा हूँ उतना ध्यान रखना और क्वेश्चंस कर लेना मेरे दोस्त, आपसे क्वेश्चंस बन जाएंगे। बस ये पिक्चर आपके दिमाग में होना चाहिए कि what is a cleat, what is a batten, what is a casing capping, what is a conduit wiring. Okay, चलेगा। तो सबसे पहले हम बात करेंगे सर cleat wiring की। सर इसको cleat wiring क्यों बोला? क्योंकि यहाँ पे आप बेटा वुडन या पोर्सलिन के आप क्लीट यूज करते हो। जैसे कि आपके पास ये क्लीट यूज कर रखा है, this is a cleat, and जो आपके पास ये जॉइंट है ना, ये जॉइंट आपके पास जो इस केबल को पकड़ रखा है, ये आपके पास जो कोई केबल है, इस केबल को पकड़ने के लिए जो क्लीट आपने यूज किया है इसे आप क्लीट बोलते हो, जो आपका जॉइनिंग है। यहाँ पे भी देख लीजिए आपके पास यहाँ पे ये क्लीट आपको दिख रहा होगा, this is a cleat, ध्यान रखिए। इसलिए आपने इस वायरिंग को वायरिंग को क्या बोला बेटा, क्लीट बोला है। देखो यहाँ पे ये वायर जा रहा है, this is a conductor, ये कंडक्टर और ये आपकी क्लीट, ठीक है। तो यहां से आपने इस क्लीट के अंदर से वायरिंग निकाल रखा है। ओके, और देखो यहाँ पे भी देख सकते हो आपके पास यहाँ से आप वायरिंग निकाल दोगे, यहाँ पे ये क्लीट है, this is a cleat, this is a cleat, cleat में से आप यहाँ से वायरिंग निकाल दोगे। तो ऐसे आप वायरिंग को ज्वाइन करते हो और वायरिंग आप घरों के अंदर भी करते हो। लेकिन अभी के टाइम पे ये वायरिंग आपको देखने को नहीं मिलती है, ये पुराने टाइम पे आपको देखने को मिलती थी, बट अभी के टाइम पे आपको ये नहीं देखने को मिलती। अब यहाँ पे क्लीट के थ्रू आपने वायरिंग को एड तो कर दिया और उसको पकड़ भी लिया, this is supporting nature. Cleat क्या है, उसको सपोर्ट कर रहा है, जो आपके पास वायरिंग है उसको सपोर्ट कर रहा है।
बट क्या होगा कि आप इस वायरिंग को खुले में छोड़ देते हो, ठीक है। आपने भैया यहाँ से क्लिक कर दिया, इसके बाद आपने वायरिंग को पूरा खुले के अंदर छोड़ दिया। अगर इस वायरिंग को आप खुले के अंदर छोड़ोगे तो सोचिए कि आपके घरों में खाना सब्जी सब कुछ बनता है, ओके। तो क्या इस वायरिंग पे डस्ट के पार्टिकल नहीं लगेंगे? जो आप खाना बनाते हो तो वहां से सोचिएगा कि गैस निकलती है, ओके, स्टीम निकलती है, तो इस पे धीरे धीरे कोरोजन स्टार्ट नहीं हो जाएगा? आप बोलो बिल्कुल सर, इस पे कोरोजन स्टार्ट हो जाएगा। धीरे धीरे ये वायरिंग आपकी खत्म होने लग जाएगी और खराब होने लग जाएगी, ओके। तो सबसे बड़ा इसका डिसएडवांटेज यही है। दूसरी बात सर, ये हमने खुले के अंदर आपकी ये वायरिंग छोड़ रखी है। अगर खुले के अंदर ये वायरिंग आपने छोड़ रखी है तो आप ये बताइए कि अगर खुले के अंदर किसी वायरिंग को छोड़ोगे तो आपको कोई स्किल वर्कर्स की या स्किल्स लेबर्स की आपको रिक्वायरमेंट होगी? आपको कोई अच्छा इलेक्ट्रिशियन बुलाने की जरूरत होगी? नहीं, आप खुद ही कर दोगे ना सर। यहाँ पे ये पिन ठोकी, दिस वायर निकाल दिया, फिर आगे एक और पिन ठोकी, आगे एक और वायर निकाल दिया, तो ये cleat wiring हो गई सर। तो कोई स्किल लेबर की भी यहाँ पे रिक्वायरमेंट नहीं है। लेकिन प्रॉब्लम यहाँ पे आ जाती है कि बाई चांस इस वायरिंग के अंदर शॉर्ट सर्किट हो गया या कुछ भी हो गया, आपको इंजरी हो जाएगी या नहीं हो जाएगी? आप बोलो बिल्कुल हो जाएगी सर। अब आप सोचो कि यार दूसरी बात, ये पॉइंट देखो दिमाग में बिठाने की कोशिश करिए। ये आपकी वायरिंग आपने खुले में छोड़ रखी है, देखो पानी के ऊपर लगा रखी है बेटा, इतना बड़ा पानी है, बड़ा पानी है <laughs> इतना सारा पानी है, उसके ऊपर आपने वायरिंग कर रखी है। बाई चांस यहाँ पे हवा चलती है या कुछ भी चलती है, ओके, तो ये वायरिंग आपके पास टूट वूट नहीं जाएगी? आप बोलो बिल्कुल सर, ये टूट जाएगी। तो इसकी वैलिडिटी ज्यादा नहीं होती है, ज्यादा नहीं होती है, और ऐसे ये सस्ती वायरिंग होती है कि कोई स्किल लेबर रिक्वायरमेंट नहीं है, डायरेक्टली इसको पिन करना है, लगा देना है खुले के अंदर, खुले सांड की तरह आपको छोड़ देना है। तो this is a cleat wiring, okay. तो यहाँ पे आप पढ़ सकते हो बेटा, यहाँ पे सारी चीजें दे रखी हैं, कंडक्टर को आप यहाँ पे डालते हो, ओके। और ये क्लीट आपके किसी के भी बने हो सकते हैं बेटा, आप वुडन के यूज कर सकते हो, आप यहाँ पे पोर्सिलिन के यूज कर सकते हो। ये आपके पास बेटा चीपेस्ट वायरिंग होती है, और नॉर्मली इसे ये इसे आप टेम्पररी वायरिंग भी बोलते हो क्योंकि इसे आप टेम्पररीली यूज करते हो। अभी तो नहीं करते हैं बट पुराने टाइम पे भी हम यूज करते थे। अभी भी अगर आप देखते हो कुछ जगह पे कुछ कुछ रेयर चांसेस है जहां पे क्लिट का आप यूज करते होंगे, ओके। सिर्फ सपोर्टिंग के लिए, केबल के सपोर्ट के लिए आप क्लिट का यूज करते हो। जैसे लड़कियां बक्कल बांधती है ना, तो बक्कल बक्कल क्या है, क्लिट है, ओके। तो बालों को पकड़ने के लिए किसका यूज कर रहे हो, क्लिट का यूज कर रहे हो ना। ऐसे ही यहाँ पे वायर को पकड़ने के लिए आप क्लिट का यूज कर रहे हो, ओके। तो मतलब बालों को थोड़ा सपोर्ट मिल जाएगा और थोड़े इधर उधर बिखरेंगे नहीं, ओके, इसलिए आप क्लिट का यहाँ पे यूज करते हो। अब देखिएगा सर, यहाँ पे कुछ पॉइंट मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पे ये दिख रहा होगा आपने खुले सांड की तरह ये वायरिंग छोड़ रखी है, दिस इज वायरिंग, ओके, और एक क्लिट आपने यहाँ पे लगा दी। ये पोर्सलिन वुडन किसी के भी हो सकते हैं। देखिए यहाँ पे पॉइंट है, ध्यान रखिएगा कौन कौन से पॉइंट आपको याद रखना है। Sir use for supporting the cable, ये केबल को आपके पास सपोर्ट करता है क्लिट। टेम्पररी वायरिंग है सर, और इसे आप अभी के टाइम पे यूज नहीं करते हो, okay. Not suitable for domestic, आपके पास ये डोमेस्टिक के लिए सुटेबल नहीं है क्योंकि घरों में लगा दिया, बाई चांस आपके बच्चे खेल रहे हैं, बच्चे के ऊपर गिर गई तो सर आपने तो इसे खुले सांड की तरह इसको छोड़ रखा है, ओके, तो अच्छी बात नहीं है ये, ओके। तो इसकी एज लिमिट होती है बेटा पांच साल।
ओके, दूसरा इसके एडवांटेज, जो इंपॉर्टेंट एडवांटेज मैं बता देता हूँ, इजीली इंस्टॉल। ओके, इसे आप इजीली इंस्टॉल कर सकते हो क्योंकि भैया आप खुद ही कर सकते हो, इसमें कोई इलेक्ट्रिशियंस की तो आपको रिक्वायरमेंट ही नहीं है। ओके, दूसरी बात यहाँ पे सर हमारे को आपको स्किल लेबर की रिक्वायरमेंट नहीं है, skill man power not required. Okay, और सारे पॉइंट आप पढ़ सकते हो, रिलेटिवली इकोनॉमिकल, सस्ती होती है, ज्यादा यू नहीं है, सारे पॉइंट आपके सिंपल से हैं, यहाँ पे लिख रखे हैं, डिफिकल्ट एक भी पॉइंट नहीं है। ओके, तो क्लिट आपके दिमाग में बैठ गया, क्लिट मतलब क्लिप, क्लिट मतलब क्लिप, ओके, लड़कियों का क्लिप। ओके, चलिएगा, चलिए, अपीयरेंस इज नॉट गुड, इसका अपीयरेंस अच्छा नहीं होता है। दूसरी बात हमारे पास इसका डिसएडवांटेज बता रहा हूं बेटा, यहाँ पे हायर मैकेनिकल इंजरी, क्योंकि मैकेनिकल इंजरी मैंने बोला ना कहीं पे भैया टूट टूट सकती है, ओके, और कुछ भी हो सकता है इसका, क्योंकि आपने खुले सांड की तरह इसको छोड़ रखा है, तो यहाँ पे आपको मैकेनिकल इंजरी आपको ज्यादा देखने को मिल सकती है। ओके, चलिए इसके बाद हमारे पास थोड़ा सा और सुधार होता है और हमारे पास आती है बैटन टाइप की वायरिंग। आप कभी भी, आपके ऊपर कभी केस हुआ है, केस स्टडी की बात नहीं कर रहा हूं मैं, उस केस की बात कर रहा हूं जो आपकी अदालत में होता है, किसी को ठोक वोक दिया हो आपने, लड़ाई झगड़ा कर दिया हो तो केस वेस हुआ होगा। ओके, केस हुआ होगा तो बेटा आप अदालत में गए होंगे। अगर आप अदालत में गए होंगे तो अदालत में जाने के बाद सोचिए आपके जो वहां पे जो भी प्रधानाचार्य जो भी होंगे, <laughs> प्रधानाचार्य तो नहीं होंगे, मतलब जो भी आपके वकील होंगे, तो वकील के साथ आप अपना केस जो भी फाइल किया होगा वहां पे गए होंगे। तो आप कभी देखना गवर्नमेंट के उस सर्व, उस चीज को देखना, जो भी उनका बंगला, जो भी उनका हाउस, जो भी चीजें होती हैं वहां पे अदालत वगैरह, तो वहां पे देखोगे कि वहां पे आपको बेटन वायरिंग देखने को मिलती है, मतलब बहुत सारे वायर एक जगह झुंड की तरह आपके लगे हुए हैं पुराने टाइम पे। तो ये वायरिंग भी आपके पुराने टाइम पे की जाती थी। तो इस तरीके से आपने देखा होगा अदालत में आप कभी जाना तो अदालत में आपको देखने को मिलते हैं। ये आपके पास बेटन टाइप की आपकी वायरिंग होती है। ओके, अब ये बेटन टाइप की क्यों बोला कि सर ये जो बाहर है ना आपके पास ये होता है बेटन, बाहर का जो पार्ट होता है जिससे बेटन, अंदर इसके केबल लगी रहती है, अगल इस अंदर इसके केबल लगी रहती है। ओके, और सर यहाँ पे आपके पास क्लिप से आपने उसको सपोर्ट दे दिया है। यहाँ पे देखो आपके पास हर जगह पे क्लिप लगा हुआ है, यहाँ पे क्लिप लगा हुआ है, यहाँ पे क्लिप लगा हुआ है, यहाँ पे क्लिप लगा हुआ है, हर जगह पे आपने सपोर्ट दे रखा है। तो आप सोचिए, क्योंकि आपने ये सारे के सारे वायर, सारे के सारे वायर देखो सटा के एक झुंड की तरह आपने निकाल रखे हैं, जैसे कोई भेड़ वगैरह होती है ना, उनका जो झुंड जाता है ना, ऐसे आपने निकाल रखे हैं। तो यहां पे आपको स्किल लेवल की रिक्वायरमेंट पड़ेगी या नहीं पड़ेगी, आप सोचिए। आप बोलोगे सर सारा झुंड एक साथ कर दिया तो कुछ शॉर्ट सर्किट वगैरह हो गया तो सर यहाँ पे थोड़ा स्किल लेबर चाहिए कि भैया इसको कनेक्टेड करने के लिए आधे वायर इधर निकालने हैं, आधे वायर इधर निकालने हैं। ओके, तो इस टाइप की आपके पास वायरिंग होती है। तो यहाँ पे देखिएगा बेटा आपके पास टफ रबर शीथ, टीआरएस और PVC sheath cable are suitable for this type of wiring. यहाँ पे आप टीआरएस और पीवीसी शीथ केबल यूज करते हो। ओके, दूसरी बात, हमारे पास ये जो केबल होती है लेड ओवर वुडन बेटन, आपके पास जो बाहर का जो पार्ट है this is a wooden batten, आप ये लकड़ी का बेटन भी आप यहाँ पे यूज कर सकते हो कि बाहर कोई प्रॉब्लम ना आए। तो आपने ये सोचा कि सर थोड़ा बहुत तो यह है कि इस पर डस्ट के पार्टिकल तो जम जाते हैं, लेकिन उसको बचाया भी जा सकता है, इसलिए हमारे पास इसकी वैलिडिटी हो गई पंद्रह साल। अभी मैं आपको एडवांटेज एंड डिसएडवांटेज आपको बता दूंगा। ओके, तो यहाँ पे क्लिप आप यूज करते हो, क्लिप किस लिए यूज कर रहे हो बेटा? सपोर्ट के लिए। ओके, सपोर्ट के लिए। क्लिप किस लिए यूज करते हो बेटा? सपोर्ट के लिए। ओके, तो आप बोल सकते हो कि ले यहाँ पे link clip are use for family clipping the cable in position. Okay, जिस पोजीशन पे आपको के, आ, केबल को घुमाना है तो क्लिप की सहायता से आप उसको घुमा सकते हो। देखो यहाँ पे बेटा क्लिप लगा दिया और यहाँ पे भी क्लिप लगा दिया, यहाँ पे भी क्लिप लगा दिया, इसको इधर घुमाना था इधर घुमा दिया, इसको इधर घुमाना था इसको इधर घुमा दिया। अब देखिएगा सर इसके एडवांटेज, सर यहाँ पे क्या होगा, लेस लीकेज करंट होगा। यहाँ पे जो करंट होगा वो बहुत कम होगा, क्योंकि आपने स्किल लेबर यूज किए। अगर स्किल लेबर आपने यूज किए तो कुछ सोच समझ के आपने इतना झुंड पटका होगा। ओके, तो लीकेज करंट आपका यहाँ पे क्या होता है बेटा, कम होता है, और आप इसे इजीली इंस्टॉल कर सकते हो। सबसे बड़ा डिसएडवांटेज ये है क्योंकि इस झुंड को आप घरों के बाहर नहीं लगा सकते हो। अगर घरों के बाहर लगाया तो क्या हो जाएगा दोस्त, क्योंकि मैकेनिकल इंजरी हो जाएगी। बाहर हवा चल गई तो टूट गई तो बेटा कुछ भी हो गया तो घरों में तो नहीं होती ना हवा हवा, तो घरों में तो आपको प्रॉब्लम नहीं आएगा, लेकिन बाहर प्रॉब्लम आ सकता है। तो इसीलिए आप इसको यूज नहीं करते हो बेटा आउटडोर के अंदर। इसका जो यूज करते हो आप इंडोर के अंदर ही यूज करते हो। अब इंडोर के अंदर आप यूज करते हो तो प्रॉब्लम यह हो सकती है कि सारा का सारा झुंड है तो घर में डस्ट के पार्टिकल्स भी उड़ते हैं, गैस वेस आप कुकर वगैरह सारी चीजें चलाते हो तो उससे स्टीम निकलती है, तो वो भी उसकी गैस भी थोड़ी थोड़ी करके उस पर जम जाती है और डस्ट के पार्टिकल उस पर जमा देती है। तो बेटा यहाँ पे आपके पास क्या होता है, डस्ट और स्टीम अफेक्ट डालती है इस केबल को, और आपको यहाँ पे हाई स्किल लेबर की रिक्वायरमेंट होगी, ये कि मैंने आपको बताया है। ओके, तो इसी टाइप की एक और वाइंडिंग होती है, एक और वायरिंग होती है, सॉरी वाइंडिंग नहीं वायरिंग, जिसका नाम है केसिंग कैपिंग। केसिंग कैपिंग तो आपने आज के पांच से छह साल पहले भी देखा होगा, अगर आप लोगों को पता होता। आपने ऐसा कुछ देखा है, ये एक पीवीसी का आपके पास ऐसा लगा रहता है, आप इसको वुडन का भी बना सकते हो, ऐसा कुछ नहीं है। ओके, वुडन का भी हो सकता है, ये पी आपके पास पीवीसी का भी हो सकता है या वीआईआर का भी हो सकता है। ओके, अब देखिएगा आपके पास ये जो पार्ट है इसके अंदर आप वायरिंग डालते हो, इसके अंदर आप कंडक्टर डालते हो, डालते हो कि नहीं डालते हो, कंडक्टर डालते हो। केपिंग का मतलब क्या है, केप लगाना, केप लगाना। तो ये ऊपर ऊपर वाला जो पार्ट है इसको आप केप बोलते हो। केप के अंदर आप वायरिंग नहीं डालते हो, वायरिंग किसके अंदर डालते हो बेटा, केसिंग के अंदर। जो ये अंदर वाला पार्ट है इसको क्या बोलते हो बेटा, केसिंग बोलते हो। जिसके अंदर आप वायर को क्या करते हो बेटा, इंस्टॉल्ड करते हो। बात समझ में आ गया। तो ये आज से पांच से छह साल पहले यूज की जाती थी, लेकिन अभी के प्रेजेंट टाइम में आप देखोगे घरों में ये वायरिंग यूज नहीं की जा रही है, क्योंकि अभी नॉन मेटेलिक वायरिंग आपकी यूज की जाती है। ओके, घरों में दिखता ही नहीं है, सब कुछ भैया दीवारों के अंदर लगा रखी है। ओके, पहले तो ये दिखता था, आज के अगर पाँच छह साल पहले जाओगे तो घरों में फिटिंग करवाते थे कि ये हमारे पास वायरिंग कर दीजिएगा। ओके, अब देखिएगा इसका जो एज लिमिट है दोस्त, वो होता है बेटा 25 इयर्स। जबकि आपके पास जो ये वायरिंग थी, ये जो वायरिंग थी इसका एज लिमिट था बेटा 15 ईयर। ये बेटन तरीके की आपकी वाइंडिंग होती है। पहली बात ये समझ समझ जाइए कि ये same like a batten, batten की जो आपकी वायरिंग होती है सेम उसी तरीके की वायरिंग आपके पास होती है। ओके, लेकिन ये सबसे सस्ती होती है compare to lead sheath and आपके पास conduit wiring. Conduit wiring अभी मैं आपको थोड़ी देर बाद बताऊंगा। ओके, तो आपको ये बात समझ में आ गया केपिंग क्या होता है, केसिंग क्या होता है। केसिंग के अंदर वायरिंग डाली जाती है, केपिंग आपका ऊपर का केप होता है उसको फिर बंद कर दिया जाता है। अब आप सोचो कि जब इसके अंदर आपकी वायरिंग हो चुकी है तो क्या डस्ट के पार्टिकल इसको अफेक्ट करेंगे? खुद सोचिए, डस्ट के पार्टिकल, तो कंडक्टर तो सेफ है ना बेटा, कंडक्टर तो सेफ है, तो इसको तो कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा ना बेटा कंडक्टर को। तो ये थोड़ी अच्छी आपकी वायरिंग है। ओके, तो बेटा आप बोल दोगे कि sir this is a provide good isolation as the conductor as place apart reducing the risk of short circuit. यहां पे आप शॉर्ट सर्किट से भी बच जाओगे, बच्चे भी आपके बच जाएंगे घरों में। ओके, और इसे इजीली भी accessible for inspection and repair, आप इसे इजीली रिपेयर कर सकते हो, कुछ भी फॉल्ट हो गया तो इजीली आप इसको रिपेयर कर सकते हो, इसको निकाल के वापस इसको सही कर सकते हो। ओके, तो नेक्स्ट पॉइंट है हमारे पास, इस पे एटमॉस्फेयर का अफेक्ट नहीं डलता है क्योंकि आपका कंडक्टर अंदर है तो एटमॉस का एटमॉस्फेयर का कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा। ओके, भले क्लाइमेट कुछ भी आपका चेंज हो। तो यहां पे बोलोगे कि sir wire are not expose to atmosphere, install is less affected by dust, dirt, climate variations. Okay, और यहां पे भी सिंपल सी बात है, अगर इसके अंदर वायरिंग कर रहे हो तो आपको स्किल स्किल वर्कर्स की तो रिक्वायरमेंट होगी, तो भैया स्किल्स वर्कर आपके पास रिक्वायरमेंट होगी। ओके, प्रॉब्लम ये होती है कि इसका डिसएडवांटेज ये होता है कि बाई चांस आपके पास जो बाहर आपने ये वुडन का बना सकते हो, आप बाहर का जो केसिंग एंड कैपिंग है आपके पास ये वुडन का हो गया, बाई चांस किसी भी कारणवश से डैमेज हो गया तो वो प्रॉब्लम हो सकती है, तो ये सबसे बड़ा इसका डिसएडवांटेज। बात समझ में आया? चलिएगा, हमारे पास नेक्स्ट टाइप की वायरिंग है जिसका नाम है conduit wiring. Conduit wiring कैसे याद रखना है? कंड्यूट मतलब कोई कंडा उंडा नहीं करना। ओके, पहले बोलते थे कंडा उंडा करेंगे। आपके घर वर बनाते होंगे, अगर घर वर बनाते हैं तो आपको भाई साहब ये मान लो कि आप ही का घर बन रहा है, देखो भाई साहब कितना अच्छा ऊपर से लग रहा है, है ना। तो ये आप देखो पाइप ही पाइप आपने बछा रखे हैं, पाइप ही पाइप, ये पाइप, ये पाइप, ये पाइप। आप देखते होंगे कि सर इन्हीं पाइप के अंदर आप कंडक्टर डाल देते हो, उसके बाद घरों में तो सिर्फ आपको ये बल्ब वगैरह सब कुछ लगाने होते हैं। तो ये होती है आपकी conduit wiring, जिसके अंदर किसी मतलब जो आपके पास, जो आपके पास ये आपके पास जो आपको दिख रहा है, ओके, आपका केसिंग एंड कैपिंग जो आपका था उस तरीके का नहीं, थोड़ा सा आपको अलग टाइप का दिखता है। अलग अलग टाइप के अंदर आपके पाइप होते हैं, यहाँ पे अलग पाइप आपका यूज हुआ। देखो यहाँ पे भी आप ये पाइप देख सकते हो, इस पाइप के अंदर जो आपकी वायरिंग की जाती है this is a conduit wiring.
और भैया आप समझ सकते हो कि ये बहुत अच्छी वायरिंग है, क्योंकि जल्दी से डैमेज नहीं होगी, क्योंकि इसको भैया मकानों की छत में आप देखते होंगे तो मकानों की छत के अंदर ऊपर भैया इसको अंदर दबाया जाता है, तो इजीली बेटा ये डैमेज नहीं हो जाएगी, तो इसीलिए इसकी वैलिडिटी 25 ईयर्स है। और ये बहुत अच्छी वायरिंग होती है conduit wiring, जिसको पाइप के अंदर किया जाता है। केसिंग केपिंग वाला अलग तरीके का था, conduit wiring जिसको पाइप के अंदर किया जाता है, तो आप बोल सकते हो कि हमारे घरों के छत के ऊपर भी हम इसका यूज करते हैं। ओके, और इजीली डैमेज नहीं होगी ये वायरिंग आपकी, ध्यान रखिएगा। ओके, तो सर आप बोल सकते हो एज लिमिट इसका इतना है, नॉट इजीली इंस्टॉल, क्योंकि ये इजीली इंस्टॉल तो नहीं हो सकते ना मेरे भाई, देखो इतनी माथा पच्ची हो रही है इसको इंस्टॉल करने में। ओके, तो डिफरेंट टाइप के आपके कंड्यूट यूज होते हैं, यहाँ पे अलग टाइप का कंड्यूट, यहाँ पे अलग टाइप का कंड्यूट। बस याद ये रखना है कि सर ये पाइप के अंदर आपकी वायरिंग की जाती है। ओके, दूसरी बात sir, the system is best suitable for public building, industry and workshop. Workshop में भी आप इसका यूज करते हो, इंडस्ट्री में भी आप इसका यूज करते हो, पब्लिक एंड बिल्डिंग बनाने में भी आप इसका यूज करते हो। ओके, तो बेस्ट सिस्टम ऑफ वायरिंग, ये सबसे बेस्ट सिस्टम है वायरिंग का। ओके, और most desirable for workshop and public building. Okay, तो यहाँ पे बेटा देखिए मैकेनिकली आप प्रोटेक्शंस, आपको मैकेनिकली प्रोटेक्शंस भी आपको अलग से देने की जरूरत नहीं है, मतलब ये मैकेनिकली आपकी प्रोटेक्टेड होती, होती है, केमिकल कोई रिएक्शंस नहीं करती है, बहुत अच्छी आपके पास वायरिंग होती है। सेफ्टी अगेंस्ट फायर, फायर से भी इसको कोई फर्क नहीं पड़ता है। Okay, shock in if bonding and earthing are well done. Okay, सब कुछ बढ़िया होता है, इससे आपको कोई शॉक वॉक भी नहीं लगता है, इससे आपके घरों में वायरिंग आपने कर रखी है तो आपको करंट वरंट के कोई झटके वटके नहीं लगेंगे। ओके, पानी होता है आपको, आपने देखा होगा कहीं घरों में पानी होता है, कहीं पे गिर जाए तो इससे ऐसा नहीं कि आपको भी करंट आने लग जाएगा। तो सारी चीज़ों में बढ़िया होती है, कोई शॉर्ट सर्किट वगैरह का प्रॉब्लम बहुत रेयर चांसेस होता है कि ऐसा हो जाए, होता नहीं है। ओके, सोच समझ के लगाई जाती है और यहाँ पे स्किल्स लेबर की तो आपको रिक्वायरमेंट ही होगी। एडवांटेज ये है कि sir no risk of fire, fire का कोई रिस्क नहीं है। ओके, दूसरा सेफ्टी फ्रॉम ह्यूमिडिटी, स्मोक, इनसे आपके पास सेफ्टी आपको मिलती है। डिसएडवांटेज इसका यह है कि बहुत एक्सपेंसिव होती है, बहुत खर्चा होता है बेटा इसमें, देख लो आपको दिख भी रहा होगा, बहुत खर्चा होता है। और इंस्टॉल इज नॉट इजी, इसको आप इंस्टॉल इजीली नहीं कर सकते हो। ओके, तो ये estimation and costing का आपका फर्स्ट पार्ट एक शॉर्ट में कंप्लीट हुआ। नेक्स्ट पार्ट बहुत जल्दी आपका आने वाला है जिसमें estimation and costing आपका कंप्लीट। ओके, चलिए अगर आपको सेशंस अच्छा लगा हो तो लाइक करिएगा, कमेंट करिएगा, अपने दोस्तों तक शेयर करिएगा और आप यहाँ पे दोस्तों कमेंट के अंदर सॉरी चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। दूसरी बात मैं आपको बता देता हूं, जो भी बच्चे जितने भी जेई और एई की एग्जाम्स की प्रिपरेशंस कर रहे हैं बेटा, electrical मशीन्स पूरा कंप्लीट है यूट्यूब पे, पावर सिस्टम पूरा कंप्लीट है यूट्यूब पे, बेसिक electrical पूरा कंप्लीट है यूट्यूब पे, आप प्लेलिस्ट देख सकते हो या डिस्क्रिप्शन में भी आपको लिंक मिल जाएगा दोस्तों। ओके, तो अच्छे तरीके से आप लोग पढ़ाई करते रहिएगा। Okay, thank you and take care.